हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं सुरेश एक बार फिर से SURESH ACADEMY में आपका स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं EMRS 2023 अर्थात एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल और DSSSB के लिए अगर आपने TGT, PGT और EMRS की इसके अलावा जो अदर पोस्ट हैं जैसे हॉस्टल वार्डन या TGT, PGT के किसी भी सब्जेक्ट में अगर आपने फॉर्म भरा है तो आपको पता होगा आपके लिए एक जनरल पेपर भी होगा। जनरल पेपर में आपको जनरल अवेयरनेस आएगी 10 नंबर की, आईसीटी अर्थात कंप्यूटर आएगा 10 नंबर का, और आपका क्या आएगा भाई रीजनिंग भी आएगी 10 नंबर की, और आपकी हिंदी और इंग्लिश जो आने वाली है क्वालिफाइंग नेचर की आने वाली है, 40% आपको क्वालिफाई करना है हिंदी और इंग्लिश में। ठीक है दोस्तों, तो ये जो जनरल पेपर है उसमें जबर जनरल अवेयरनेस जो सामान्य जागरूकता आने वाली है 10 नंबर की आने वाली है। ठीक है दोस्तों, इसके लिए मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको लेकर आया हूँ। आप एक प्रकार से मान लीजिएगा मैं आपको मॉक टेस्ट लेकर आया हूँ। क्या लेकर आया हूँ भाई? मॉक टेस्ट लेकर आया हूँ। इसी टाइप का एक मॉक टेस्ट मैं हिंदी का आपके लिए करा चुका हूँ। हिंदी का एक मॉक टेस्ट मैं आपको करा चुका हूँ, जो कि आप समझ लीजिए जैसा आपका पेपर में आने वाला है सेम टू सेम मैंने वैसे ही क्वेश्चन रखे हैं आपके मॉक टेस्ट में पिछली क्लास में, जो कि हिंदी ही करा चुका हूँ। और दोस्तों आपको पता है हिंदी और इंग्लिश जो है वो हमारी क्या है क्वालिफाइंग नेचर की आनी है, जिसमें 40% हमें लाने ही लाने हैं। इसी प्रकार जनरल अवेयरनेस 10 नंबर की आएगी। तो जो दोस्तों आज मैं क्लास लेकर आया हूँ तो आप देखते होंगे यहाँ पे लिखा है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का मतलब ये है, आप ये समझ लीजिएगा कि अगर आप पेपर देने जा रहे हैं और अगर आप एक क्लास देख रहे हैं तो कम से कम 2 नंबर आपके पक्के मान लीजिएगा। इस क्लास से, केवल इस क्लास से आपके 2 नंबर पक्के हो सकते हैं अगर आपने अच्छे से देख ली इस क्लास को। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की क्लास। पहला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा आंदोलन 1930 में महात्मा गांधी जी के नेतृत्व में शुरू हुआ था, ये हमसे पूछा गया है। ऑप्शन दिए गए हैं भारत छोड़ो आंदोलन, खिलाफत आंदोलन, असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन। सो दोस्तों मैं आपको बता दूं 1930 में आपने सुना होगा एक दांडी यात्रा चली थी। कौन सी यात्रा चली थी भाई? दांडी यात्रा चली थी, जो कि कहाँ से चली थी भाई? दांडी यात्रा कहाँ से कहाँ तक चली थी? दोस्तों मैं आपको बता दूं दांडी यात्रा जो चली थी वो साबरमती आश्रम से चली थी। कहाँ से चली थी भाई? साबरमती आश्रम से 322 किलोमीटर। कितने भाई? 322 किलोमीटर, या हम कह सकते हैं 200 मील। कितने भाई? 200 मील दूर दांडी तक चली थी ये यात्रा, जहाँ पर महात्मा गांधी के नेतृत्व में ये यात्रा चली थी। किसके भाई? महात्मा गांधी के नेतृत्व में ये यात्रा चली थी, जो कि इसी से, इसी यात्रा से सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई थी। जो दांडी यात्रा थी ये इसी यात्रा से सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई थी। और दोस्तों मैं बता दूं, ये जो दांडी यात्रा थी ये सब साबरमती आश्रम से 322 किलोमीटर अर्थात 200 मील दूर दांडी तक चली थी। और जब ये दांडी तक पहुंच गए थे तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये दांडी तक, ये जो दांडी यात्रा थी इसमें कितने लोग थे? इसमें थे 79 और प्लस एक गांधी जी, एक गांधी जी और 79 अनुयायियों के साथ, उनासी अनुयायियों के साथ गांधी जी मिलकर पहुंचे थे 80 लोगों के साथ, पूरे 80 लोग हो गए। तो टोटल जो अगर आपसे पूछ लिया जाता है कभी-कभी कि दांडी यात्रा में कितने लोग थे, तो वो 80 थे, एक गांधी जी थे और उनासी क्या थे भाई, उनके अनुयायी थे। तो दोस्तों दांडी पहुंच के 80 लोगों ने क्या किया था, नमक कानून तोड़ दिया था। क्या किया था भाई दोस्तों, नमक कानून को तोड़ दिया था दांडी पहुंचकर। तो ये जो दांडी यात्रा से ही कौन सी आंदोलन की शुरुआत होती थी, सविनय अवज्ञा आंदोलन। और दोस्तों मैं आपको बता दूं इसके साथ ही ये जो दांडी यात्रा है ये कब से स्टार्ट होती है दोस्तों, ये 12 मार्च 1930 से स्टार्ट होती है। कब से स्टार्ट होती है, 12 मार्च 1930 से ये स्टार्ट होती है। और फिर दांडी तक कब, कब पहुंचती है, ये पहुंचती है 6 अप्रैल 1930 तक। 6 अप्रैल 1930 तक ये यात्रा चलती है दोस्तों। और इसी यात्रा से सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हो जाती है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सविनय अवज्ञा आंदोलन दोस्तों। और जो अभी मैंने एक्सप्लेनेशन आपको बताया, ये पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन ये देखिए आप देख सकते हैं, मैंने नीचे लिखकर रखा है। अगर आप नहीं सुन पाए अच्छे से तो इसको देख सकते हैं दोस्तों। अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने दोस्तों। सो दोस्तों आपको पिछले वाले क्वेश्चन का अगर एक्सप्लेनेशन समझ में आया है तो दोस्तों आप क्लास को लाइक कर लीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि हाँ ये क्लास अच्छी है और इससे हमारे परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। ठीक है, अब हम इस क्वेश्चन को देखने वाले हैं दोस्तों। संविधान की प्रस्तावना में संविधान संशोधन के द्वारा किन शब्दों को जोड़ा गया? तो संविधान की जो प्रस्तावना है, जिसे हम उद्देशिका कहते हैं, जिसे हम इंग्लिश में प्रीएम्बल कहते हैं, उसमें संशोधन किया गया। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, अब तक अब तक जो प्रस्तावना है, प्रीएम्बल है, उसमें एक बार संशोधन हुआ है। कितनी बार? केवल एक बार संशोधन हुआ है अब तक, तब से अभी तक संशोधन नहीं हुआ है दोस्तों। सो जो ये जो संशोधन हुआ था ये बयालीसवां संविधान संशोधन था। कौन सा था? बयालीसवां संविधान संशोधन था, बयालीसवां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था ये। इसमें क्या हुआ था दोस्तों, प्रस्तावना में ये संशोधन किया गया था, इसमें तीन शब्दों को जोड़ा गया था। कौन कौन से शब्दों को जोड़ा गया था अभी दोस्तों? तीन नए शब्दों को, पंथनिरपेक्ष, समाजवाद और अखंडता, इन तीन शब्दों को प्रस्तावना में जोड़ दिया गया था। यही संशोधन हुआ था, आप ये समझ लीजिएगा। प्रस्तावना में कितने शब्दों को जोड़ा गया था? पंथनिरपेक्ष, समाजवाद और अखंडता, इन तीनों को जोड़ दिया गया। सो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ऊपर वाले तीनों। लेकिन मैं इसके साथ ही बता दूं, ये जो बयालीसवां संविधान संशोधन था दोस्तों, इसे हम लघु संविधान भी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? लघु संविधान भी हम इसे कहते हैं, क्योंकि जो बयालीसवां संविधान संशोधन था इसमें कई चीज़ें जोड़ी गई। इसके साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो बयालीसवां संविधान संशोधन था इसमें एक नया भाग जोड़ा गया था। कौन सा नया भाग जोड़ा गया था दोस्तों? ये जोड़ा गया था फोर ए। कौन सा? चार ए एक नया भाग जोड़ा गया था। और इस बयालीसवां संविधान संशोधन दोस्तों उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। कब हुआ था दोस्तों? उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। लेकिन ये जो संविधान संशोधन था उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था, लेकिन ये जो लागू हुआ था वो हुआ था उन्नीस सौ सतहत्तर में। कब लागू हुआ था दोस्तों? उन्नीस सौ सतहत्तर में ये लागू हुआ था। तो एक बार दोस्तों मैं आपको फिर से बता दूं, प्रस्तावना में एक बार अब तक संशोधन किया गया है, बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा किया गया है, जो कि उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था और लागू उन्नीस सौ सतहत्तर में हुआ था दोस्तों। तो इसमें तीन नए शब्दों को जोड़ा गया, पंथ निरपेक्ष, समाजवाद और अखंडता। और दोस्तों बयालीसवें संविधान संशोधन को हम लघु संविधान भी कहते हैं और इसमें चार ए एक नया जोड़ा गया था भाग, चार ए एक नया भाग जोड़ा गया था दोस्तों, ठीक है। अब दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और इससे रिलेटेड जो हमारा एक्सप्लेनेशन है ये रहा आपके सामने, आप देख सकते हैं दोस्तों। अब दोस्तों क्योंकि आपको पता है, क्या पता है दोस्तों, आजकल क्या चल रहा है अभी? वर्ल्ड कप चल रहा है। क्या चल रहा है अभी? वर्ल्ड कप चल रहा है। तो इसलिए क्या चल रहा है अभी? विश्व कप चल रहा है। तो विश्व कप से रिलेटेड भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर आ सकते हैं। आप समझ सकते हैं कि भाई वर्ल्ड कप चल रहा है तो करंट अफेयर से रिलेटेड वर्ल्ड कप का एक क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम में। तो उसी टाइप का मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेके आया हूं दोस्तों। इससे रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन आपकी एग्जाम में आएगा तो आप आसानी से कर देंगे। सो दोस्तों आपको एक्सप्लेनेशन अगर समझ में आ रहा है तो क्लास को लाइक कर लीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिएगा, क्योंकि आपको पता है दोस्तों हम अगर अपनी नॉलेज को दूसरों के साथ शेयर करते हैं तो हमारी नॉलेज बढ़ती है। और दोस्तों इसके साथ ही अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है आपको, ठीक है, हमारी ऐसी लेटेस्ट वीडियो तुरंत पाने के लिए, नेक्स्ट वीडियो तुरंत पाने के लिए दोस्तों। सो दोस्तों अब हम देख लेते हैं इस क्वेश्चन को। हाल ही में आईसीसी ने पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 के लिए किस वैश्विक राजदूत, किसे वैश्विक राजदूत नियुक्त किया है, ये हमसे पूछा गया है दोस्तों। सो दोस्तों मैं इस क्वेश्चन का राइट आंसर बता दूं, वो तो हो जाएगा ऑप्शन बी। क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, सचिन तेंदुलकर को आईसीसी ने पुरुष क्रिकेट विश्व कप जो कि इस समय चल रहा है, जो कि 5 अक्टूबर से शुरू हो गया था, जो कि हमारे, और दोस्तों ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये जो 2023 का विश्व कप है ये हमारे इंडिया में ही हो रहा है दोस्तों। कहाँ हो रहा है? ये जो होस्ट करने वाला कंट्री है वो हमारा कौन सा है? इंडिया ही है। हमारे इंडिया, हमारे भारत में ही ये विश्व कप हो रहा है, विश्व कप 2023।
और इसके जो राजदूत नामित किए गए हैं वो हैं सचिन तेंदुलकर दोस्तों। इसके साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं, इसके जो आईसीसी है दोस्तों, जो हमारा आईसीसी है क्या इंटरनेशनल, हमारा क्या इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल जो है दोस्तों, इसकी जो फॉर्मेशन हुआ था दोस्तों वो मैं आपको बता दूं, इसका जो फॉर्मेशन हुआ था वो हुआ था हमारा 15 जून 1909 को। कब हुआ था दोस्तों? 15 जून 1909 को दोस्तों, 15 जून 1909 को इसका फॉर्मेशन हुआ था दोस्तों। और इसके साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं, इसका जो हेडक्वार्टर है दोस्तों, इसका जो हेडक्वार्टर है वो हमारा कहाँ है? दुबई में है। कहाँ है दोस्तों? दुबई में इसका हेडक्वार्टर है। दुबई जो कि यूएई में आती है दोस्तों। कहाँ है भाई? यूएई में ये आती है दुबई। यहाँ पे हमारा हेडक्वार्टर है आईसीसी का, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का हेडक्वार्टर दुबई में है। 15 जून 1909 को इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों, फॉर्मेशन हुआ था। और दोस्तों इसके साथ ही मैं आपको बता दूं, ये जो आईसीसी है इसके जो चेयरमैन है, कौन है भाई? चेयरमैन जो इसके हैं वो कौन है दोस्तों? वो है ग्रेग बार्कले। कौन है दोस्तों? ग्रेग बार्कले इसके कौन है? इसके अध्यक्ष हैं, चेयरमैन है दोस्तों। इसके साथ ही आपको सीईओ भी पता होने चाहिए। क्या भाई? सीईओ आईसीसी के पता होने चाहिए। तो सीईओ जो है वो हमारे हैं जियोफ एलार्डिस। कौन है भाई दोस्तों? जियोफ एलार्डिस हमारे सीईओ हैं आईसीसी के दोस्तों। सो दोस्तों मैं आशा करता हूं अगर इससे रिलेटेड आईसीसी क्रिकेट से रिलेटेड या विश्व कप से रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आएगा अब तक का, तो वो आप आसानी से कर देंगे दोस्तों। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और दोस्तों इसका जो एक्सप्लेनेशन है, जैसे कि मैंने आपको बताया, आईसीसी का इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल 15 जून 1909 को इसकी स्थापना हुई थी। दुबई में इसका हेडक्वार्टर दोस्तों, चेयरमैन ग्रेग बार्कले और जियोफ एलार्डिस इसके कौन है? सीईओ हैं दोस्तों। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने दोस्तों, जो कि इंपॉर्टेंट है, जियोग्राफी का क्वेश्चन है दोस्तों। आप देखते होंगे मैंने क्या अभी हिस्ट्री भी करा दी और पॉलिटी का भी क्वेश्चन करा दिया और करंट अफेयर का भी क्वेश्चन करा दिया दोस्तों। अब जियोग्राफी का भी क्वेश्चन आ गया। तो मैं सारे सब्जेक्ट कवर कर रहा हूँ क्योंकि आपको पता है जनरल अवेयरनेस में सारे ही सब्जेक्ट आ जाएंगे। तो दोस्तों देख लेते हैं अब ये क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4, उत्तर पूर्व भारत की सेवन सिस्टर्स के अंतर्गत कौन सा राज्य शामिल है? कौन सा राज्य शामिल है इसके अंतर्गत, ये हमसे पूछा गया है दोस्तों। कोई दिक्कत नहीं, हम बता देंगे। सो दोस्तों इससे पहले हमें पता होना चाहिए ये जो सेवन सिस्टर्स हैं ये कौन-कौन से हमारे राज्य हैं। सो दोस्तों अभी तो मैं आपको ऐसे ही बता दूं, हमारा अरुणाचल प्रदेश है, नागालैंड है और मणिपुर है, मिजोरम है और इसके अलावा हमारा मेघालय हो गया और त्रिपुरा है और असम। ये जो हमारे हैं 1 2 3 4 5 6 7, ये हमारे सेवन सिस्टर्स में कहलाते हैं उत्तर पूर्व के जो राज्य हैं ये सेवन सिस्टर कहलाते हैं। तो दोस्तों इसके अकॉर्डिंग आप इसका आंसर दे सकते हैं। अरुणाचल प्रदेश हमारे सेवन सिस्टर में आता है, असम सेवन सिस्टर में आता है, मिजोरम सेवन सिस्टर में आता है दोस्तों। लेकिन पश्चिम बंगाल जो है वो सेवन सिस्टर के अंतर्गत नहीं है, तो यही हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। और साथ ही दोस्तों ये जो सेवन सिस्टर्स हैं मैं आपको मैप में दिखा देता हूँ। क्या करता हूँ भाई, मैप में आपको अच्छे से दिखा देता हूँ कि हमारे जो सेवन सिस्टर्स जो राज्य हैं वो कौन-कौन से हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो हमारा त्रिपुरा है, ये जो हमारा त्रिपुरा है ये हमारा सेवन सिस्टर में आ गया। हम कह सकते हैं मतलब ये हमारा पूरा, ये हमारा क्या है पूरा, ये जो है ये हमारा क्या है सेवन सिस्टर राज्य कहलाते हैं। अरुणाचल प्रदेश हो गया, असम हो गया भाई, नागालैंड हो गया, और हमारा मणिपुर हो गया, मिजोरम हो गया, त्रिपुरा हो गया, मेघालय हो गया। ये दोस्तों हमारे पूरे सात जो राज्य हैं वे हमारे सेवन सिस्टर कहलाते हैं, सात भाई सात बहनें कहलाते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो आप समझ सकते हैं, मैंने आपको मैप में भी दिखा दिए। उत्तर पूर्व में ये हमारी ऊपर उत्तर साइड और इधर पूर्व साइड में है, तो इनको हम क्या कहते हैं, उत्तर पूर्व की सेवन सिस्टर कहते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, मैंने आपको मैप में भी दिखा दिया, बाकी आपके ये रहे राज्य लिखे हुए, आप देख सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे आप अच्छे से देख सकते हैं, मैंने पूरा लिख के रखा है आपके लिए दोस्तों। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, ये रहा आपके सामने। प्रश्न नंबर पाँच देख लेते हैं दोस्तों। वर्ष 2023 में फिजियोलॉजी या मेडिसिन, जिसे हम चिकित्सा कहते हैं, में नोबेल पुरस्कार किसे मिला है? कैटालिन कैरिको, ड्रू विस्मैन, ए और बी दोनों, या इनमें से कोई नहीं दोस्तों। सो दोस्तों मैं आपको बता दूं, इससे पहले कि आप बताएं कि फिजियोलॉजी और मेडिसिन में नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया है, मैं आपको बता दूं जो दोस्तों हमारा नोबेल पुरस्कार है, तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो तो मैं आपको बता देता हूँ। इसका जो आंसर है दोस्तों वो तो मैं आपको, सो दोस्तों इसका आंसर तो हो जाएगा हमारा ए और बी दोनों। कौन सा हो जाएगा भी, ए और बी दोनों ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। लेकिन इसके साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो नोबेल प्राइज है, ये जो नोबेल प्राइज जो है दोस्तों, ये जो नोबेल प्राइज है ये कब से स्टार्ट हुए थे? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो नोबेल प्राइज है ये पहली बार कब दिए गए थे? ये दिए गए थे दस दिसंबर, दस दिसंबर 1901 को ये दिए गए थे पहली बार। पहली बार ये कब दिए गए थे? 10 दिसंबर 1901 को ये पहली बार नोबेल प्राइज दिए गए थे। और किसकी याद में दिए गए थे? ये दोस्तों अल्फ्रेड नोबेल जी जो थे उनकी याद में दिए जाते हैं, जिनकी मृत्यु 10 दिसंबर उन्नीस सौ अठारह सौ छियानवे में हो गई थी। कब हो गई थी? 10 दिसंबर अठारह सौ छियानवे इनकी मृत्यु हो गई थी दोस्तों। फिर उसके बाद क्या हुआ था दोस्तों, 1901 से हमारे नोबेल प्राइज मिलने स्टार्ट हो गए थे। अब दोस्तों क्योंकि हमारे लिए 2023 चल रही है तो 2023 में जो नोबेल प्राइज मिलने हैं जिन जिनको, इसकी घोषणा हो गई है। एक्चुअली किसे मिलेंगे, किसे मिलेंगे ये होना चाहिए, किसे मिलेंगे। सो दोस्तों इसकी घोषणा हो गई लेकिन 10 दिसंबर को बांटे जाएंगे। और इसके साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो नोबेल प्राइज हैं इनमें से मैं आपको बता दूं फिजिक्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री और हमारी मेडिसिन और हमारा लिटरेचर। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको बता दूं इकोनॉमिक, इकोनॉमिक साइंस, इन पांचों का जो नोबेल प्राइज मिलता है ये स्वीडन में मिलता है। कहाँ मिलता है भाई दोस्तों? स्वीडन, स्टॉकहोम स्वीडन में ये प्राइज दिए जाते हैं। इसके अलावा जो शांति का पीस, जो पीस का है, जो शांति का नोबेल पुरस्कार है, ये नॉर्वे में दिया जाता है। कहाँ दिया जाता है? नॉर्वे में दिया जाता है। सो दोस्तों ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब दोस्तों ये नोबेल प्राइज जो है इनको हम ट्रिक से देख लेते हैं, ये इनकी क्या क्या ट्रिक हो सकती है जिससे कि हम आसानी से याद कर सकें दोस्तों। सो दोस्तों ये क्या है भाई, फिजियोलॉजी अर्थात मेडिसिन का है, तो ये किस किस को मिला है? कैटालिन कैरिको और ड्रू बिस्मैन को मिला है। सो दोस्तों आपको पता होगा विष, जो कि हमारा क्या होता है अभी हिंदी में जो पॉइजन होता है, हिंदी में जो, इंग्लिश में जो पॉइजन होता है हम उसको हिंदी में क्या कहते हैं? विष कहते हैं दोस्तों। क्या कहते हैं? विष कहते हैं। तो अगर किसी व्यक्ति अर्थात मैन को, अगर किसी मैन को, किसी व्यक्ति को अगर पॉइजन उसने पी लिया है तो उसके लिए हम क्या करेंगे? उसे मेडिसिन देंगे, दवाई देंगे। क्या देंगे हम? मेडिसिन देंगे। किसमें रख के देंगे भाई? केटली में रख के देंगे। किसमें? केटली में रख के हम क्या देंगे भाई? मेडिसिन देंगे। किसको भाई? बिस्मैन, जिसने विष पी लिया है, मैन ने, जिस मैन ने क्या पी लिया भाई? विष पी लिया है, उसे हम केटली में रख के क्या देंगे? मेडिसिन। सो दोस्तों इस ट्रिक से आप याद रखते हैं, रख सकते हैं कि मेडिसिन का ये नोबेल प्राइज है और विष मीन्स बिस्मैन, विष मीन्स बिस्मैन, और केटली में रख के दवाई देंगे मतलब कैटलिन, कैटालिन, क्या होगा भाई? कैटालिन। केटली में रख के देंगे मतलब कैटालिन, कैटालिन को मिला है। और बिस, बिस्मैन जिसने विष पिया है उसे हम दवाई देंगे मेडिसिन में, तो ये क्या हो जाएगा? ड्रू बिस्मैन। तो इस ट्रिक से आप दोस्तों आसानी से इसे याद कर सकते हैं और इसे कभी नहीं भूलेंगे। अगर एग्जाम में आ जाएगा तो आप आसानी से कर देंगे दोस्तों। अब इसके अलावा हम और भी जो नोबेल प्राइज दिए गए हैं वो हम सब देख लेते हैं दोस्तों एक बार। सो दोस्तों ये आ गया फिजिक्स का। तो फिजिक्स का हम कैसे याद करेंगे दोस्तों? फिजिक्स का आप ऐसे याद कर सकते हैं कि भाई फिजिक्स पीकर, फिजिक्स पीकर आप इस टाइप से याद कर सकते हैं दोस्तों। फिजिक्स पीकर, फिजिक्स पीकर फेरे लिए, फिजिक्स पीकर फेरे लिए एनी ने, फेरे लिए एनी ने, किसने भी? फिजिक्स पीकर, उसने क्या किया भी? फिजिक्स को पी गया।
फिजिक्स को पी गया और फिर फेरे लिए एनी ने। एनी जो थी उसने पी कर फेरे ले लिए। क्या कर लिए अभी? फिजिक्स पी कर फेरे ले लिए। तो इस टाइप से आप इस ट्रिक से याद रख सकते हैं। फिजिक्स में जो नोबेल प्राइज मिला है वो किसे मिला है? पीरे एगोस्टिनी को मिला है, और फेरे से फेरेंक क्रॉच को मिला है, और एनी से एनी एल हीलियर को मिला है। तो इससे दोस्तों आप आसानी से याद रख सकते हैं, फिजिक्स पीकर फेरे लिए एनी ने, फिजिक्स पीकर फेरे लिए एनी ने। इस ट्रिक से आप फिजिक्स का नोबेल प्राइज आसानी से याद कर सकते हैं दोस्तों। अब इसके बाद हम देख लेते हैं केमिस्ट्री का। केमिस्ट्री का हम कैसे याद करेंगे ये भी मैं बता देता हूँ दोस्तों। तो केमिस्ट्री का हम याद करेंगे कैसे भी, एलेक्सी, हम इस टाइप से याद करेंगे, एलेक्सी रसीली मैगी लाई। एलेक्सी ने क्या किया? एलेक्सी रसीली मैगी लाई। क्या भी? रसीली मैगी लाई। जो एलेक्सी है वो क्या है? एलेक्सी एक लड़की है, उसने वो क्या रसीली मैगी लाई। क्या लाई भाई दोस्तों? रसीली मैगी लाई। सो दोस्तों आप इससे याद कर सकते हैं, एलेक्सी केमिस्ट्री में रसीली मैगी लाई थी। एलेक्सी जो है वो रसीली मैगी लाई। तो केमिस्ट्री की जो नोबेल प्राइज प्राप्त करता जो है उनके नाम क्या है? एलेक्सी से आप याद रख सकते हैं, एलेक्सी आई, एलेक्सी आई इकीमो। और दूसरा रसीली से हम आप याद कर सकते हैं लुइस, रसीली से आप लुइस याद कर सकते हैं, मैगी से और मोंगी, मैगी से मोंगी जी बवेंडी, इसको याद रख सकते हैं दोस्तों। तो आसानी से आप याद कर सकते हैं दोस्तों। एलेक्सी क्या लाई? एलेक्सी रसीली मैगी लाई दोस्तों। एलेक्सी क्या लाई? रसीली मैगी लाई। तो इससे आप केमिस्ट्री के आसानी से याद कर सकते हैं दोस्तों। इसके बाद आते हैं अभी मेडिसिन के। मेडिसिन के मैंने आपको बता दिया, और कोई व्यक्ति, किसी व्यक्ति ने क्या पी लिया है? विष पी लिया है दोस्तों, तो उसके लिए क्या दी जाती है? मेडिसिन दी जाती है। और मेडिसिन जो हम देंगे वो किसमें रख के देंगे भी? केटली में रख के देंगे। तो इससे कैटालिन कैरिको और ड्रू बिस्मैन हो गए मेडिसिन वाले दोस्तों, चिकित्सा वाले हो गए। अब दोस्तों लिटरेचर अर्थात शांति वाला हम देख लेते हैं, साहित्य वाला देख लेते हैं कि साहित्य का जॉन फोसी को मिला है, ये हम कैसे याद करेंगे दोस्तों। सो दोस्तों सत्य, सत्य अगर नहीं बोलोगे तो जान फंस जाएगी, अगर सत्य नहीं बोलोगे तो आपकी जान फंस जाएगी, या आप ये कह सकते हो साहित्य, साहित्य में जान फंस गई। क्या है भाई? साहित्य में जान फंस गई, साहित्य में जान फंस गई। तो इससे जॉन फोसी, साहित्य में जॉन फोसी मतलब साहित्य में जान फंस गई, इससे आप याद रख सकते हैं साहित्य में जो मिला है वो जॉन फोसी को मिला है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अब देख लेते हैं शांति में। अब शांति हम कैसे याद करेंगे? शांति, शांति का नरगेस मोहम्मदी को मिला है, ये जो लेडी है नरगिस मोहम्मदी, इनको मिला है। तो ये कैसे याद करेंगे? हम करेंगे नरगिस को शांति मिली, नरगिस को शांति मिली भाई, नरगिस को क्या मिली भाई? नरगिस को क्या मिल गई भाई? शांति मिल गई, नरगिस को शांति मिल गई। इससे हम याद रख सकते हैं कि शांति में नरगिस मोहम्मदी को नोबेल पुरस्कार मिला है दोस्तों। अब इसके बाद आता है इकोनॉमिक साइंस का। तो ये तो दोस्तों याद करना बहुत ही आसान हो जाता है। कैसे?
दोस्तों आपको पता है जो इकोनॉमी होता है, जो हमारा अर्थशास्त्र होता है, वो कैसे पैसों से लेन देन, पैसों वाली मतलब कहीं ना कहीं सब्जेक्ट होता है, पैसों का मैनेजमेंट कैसे किया जाता है ये होता है। गोल्ड सिल्वर सब कुछ डायमंड वाला, ये सब पैसे वाली चीज़ें, महँगी महँगी चीज़ें हैं, तो ये सब महँगी महँगी चीज़ों को मैनेज करना किसके अंतर्गत आता है अभी? अर्थशास्त्र अर्थात इकोनॉमिक के अंतर्गत आता है। तो ये गोल्ड से आप याद रख सकते हैं, भाई गोल्ड की बात आ रही है तो ये तो भाई इकोनॉमी से रिलेटेड बात है भाई, क्या भी, और गोल्ड वाली बात आ रही है तो ये इकोनॉमी से रिलेटेड बात है दोस्तों। तो इकोनॉमिक्स का आप इससे याद कर सकते हैं गोल्डन, गोल्ड से इकोनॉमी आपको याद आनी चाहिए, क्लॉडी, क्लॉडिया गोल्डिन, इस टाइप से आप याद कर सकते हैं दोस्तों। अब बढ़ते हैं हम आगे दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। ये रहा आपके सामने दोस्तों, इसका नेक्स्ट ऑप्शन हमें नहीं दिख रहा है, वो भी हम थोड़ा सा छोटा करके देख लेते हैं दोस्तों। ये रहा आपके सामने। निम्नलिखित में से कौन सी नृत्य शैली दक्षिण भारत से संबंधित नहीं है, ये हमसे पूछा गया है दोस्तों। सो दक्षिण भारत से जो संबंधित नहीं है नृत्य शैली, वो हमसे पूछी गई है। सो दोस्तों मैं आपको बता दूं, इसका जो ऑप्शन नंबर ए है ये भरतनाट्यम। सो दोस्तों ये जो भरतनाट्यम शास्त्रीय नृत्य है ये कहाँ का है अभी? भरतनाट्यम जो शास्त्रीय नृत्य है ये है तमिलनाडु का दोस्तों। कहाँ का है अभी? तमिलनाडु का है। तो ये तो भाई दक्षिण साइड में आता है, तो ये तो इसका आंसर होगा नहीं। इसके बाद मोहिनीअट्टम, मोहिनीअट्टम दोस्तों केरल का है। मोहिनीअट्टम कहाँ का है दोस्तों? केरल का है। और कथकली जो ऑप्शन डी में दिया है ये भी केरल का है। मोहिनीअट्टम और केरल, मोहिनीअट्टम और कथकली जो है ये दोनों केरल के हैं। और जो कथक है दोस्तों ये हमारे उत्तर भारत का है। कहाँ का है अभी? उत्तर भारत का ये हमारा नृत्य है, शास्त्रीय नृत्य है उत्तर भारत का कथक। सो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो तो ये हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है दक्षिण भारत का से संबंधित नहीं है, मतलब तमिलनाडु और केरल ये तो भाई दक्षिण भारत में आते हैं, तो कथक ही हमारा ये क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि कथक उत्तर भारत से रिलेट करता है, शास्त्रीय नृत्य उत्तर भारत का। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसके साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं इसका जो राइट आंसर हो गया वो तो ऑप्शन सी हो गया। इसके साथ ही दोस्तों ये जो सत्रिय है, जो हमारा सत्रिय नृत्य है वो असम से बिलोंग करता है, सत्रिय असम से बिलोंग करता है। जो कुचिपुड़ी है दोस्तों वो हमारा आंध्र प्रदेश से बिलोंग करता है। और दोस्तों जो छऊ है, छऊ है वो हमारा झारखंड से बिलोंग करता है। सो दोस्तों ये भी आपको पता होना चाहिए। अब देख लेते हैं दोस्तों इससे रिलेटेड जो एक्सप्लेनेशन है ये रहा आपके सामने। अब दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अब क्या देख लेते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन को देखने से पहले मैं आपसे एक बात कह दूं कि अगर आपको क्लास पसंद आ रही है तो क्लास को लाइक कर लीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। ठीक है दोस्तों, अब देख लेते हैं ये क्वेश्चन।
108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ हुआ? तो जो 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस है, इसका जो आयोजन हुआ है दोस्तों, ये तो हुआ है नागपुर महाराष्ट्र में। कहाँ हुआ है दोस्तों? नागपुर महाराष्ट्र में। इसके साथ में ही दोस्तों मैं एक एडिशनल आपको जानकारी दे दूं, 108वीं के बाद 109वीं होने वाली है। 109वीं इंडियन साइंस कांग्रेस होने वाली है, आईएससी होने वाली है। तो 109वीं जो होने वाली है ये कहाँ होने वाली है दोस्तों? ये लवली यूनिवर्सिटी आपने सुना होगा, लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी जो कि पंजाब में है, जो कि कहाँ है अभी दोस्तों? पंजाब में है। तो ये 109वां जो इंडियन साइंस कांग्रेस जो होने वाली है, भारतीय विज्ञान कांग्रेस जो 109 नंबर की होने वाली है, वो होने वाली है लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी पंजाब में होने वाली है दोस्तों। ये भी आपको याद रखना है। तो दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ठीक है दोस्तों, ये रहा आपके सामने दोस्तों। चीनी विद्वान हैन सॉन्ग ने किस स्थान पर बौद्ध धर्म ग्रंथों का अध्ययन किया दोस्तों? ये क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। सो दोस्तों इसका तो डायरेक्ट मैं आपको आंसर बता दूं, जो चीनी विद्वान हैन सॉन्ग जो थे, ये दोस्तों मैं आपको बता दूं हर्षवर्धन के शासनकाल में आए थे। किसके शासनकाल में आए थे? हर्षवर्धन के शासनकाल में आए थे। तो जो चीनी विद्वान जो हैन सॉन्ग थे वो दोस्तों हर्षवर्धन के शासनकाल में आए थे। लेकिन ये कब आए थे? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं ये पंद्रह वर्षों वर्षों तक हमारे देश में रहे थे। कितने वर्षों तक रहे थे दोस्तों? पंद्रह वर्षों तक ये हमारे देश में रहे थे। कितने वर्षों तक भाई? पंद्रह वर्षों तक हमारे देश में रहे थे। लेकिन ये कब आए थे? ये आए थे छः सौ उनतीस ईस्वी में। कब आए थे? छः सौ उनतीस ईस्वी में आए थे हमारे भारत में और पंद्रह वर्षों तक रहे थे। और इन्होंने एक अपना अपना क्या लिखा है अभी? यात्रा वृत्तांत लिखा है, पूरा पूरी जानकारी दी है अपनी यात्रा की। वो जो ग्रंथ है वो क्या है? सी यू के। क्या है भाई दोस्तों? सी यू की। सी यू की नाम का एक इनका यात्रा वृत्तांत है, उसमें इन्होंने सब कुछ अपनी यात्रा भ्रमण लिखा है, यात्रा का पूरा भ्रमण लिखा हुआ है दोस्तों। और दोस्तों इन्होंने बौद्ध ग्रंथों का जो अध्ययन किया था वो किया था विजयवाड़ा में दोस्तों। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। तो ये हर्षवर्धन के शासनकाल में छः सौ उनतीस ईस्वी में आए थे और उन्होंने बौद्ध धर्म ग्रंथों का अध्ययन किया था विजयवाड़ा में दोस्तों। और क्या हुआ था भाई? ये पंद्रह वर्षों तक हमारे देश में रहे थे। फिर अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इससे रिलेटेड जो एक्सप्लेनेशन है ये रहा आपके सामने। अब दोस्तों देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नौ। सो दोस्तों इसके सारे ऑप्शंस देखने के लिए हम क्या कर लेंगे, थोड़ा सा क्वेश्चन को छोटा कर लिया हमने। क्या कर लिया भाई दोस्तों, क्वेश्चन को थोड़ा छोटा कर लिया। अब देख लेते हैं हम दोस्तों। तो निम्नलिखित में से कौन सा तत्व बेकिंग पाउडर के रासायनिक संगठन में नहीं होता है? ये हमसे क्या पूछा भाई, नहीं होता है, ये हमसे पूछा गया है दोस्तों। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो बेकिंग पाउडर होता है इसका जो हमारा रासायनिक फॉर्मूला होता है वो क्या होता है भाई दोस्तों, एन ए एच। क्योंकि हमसे पूछा है कौन सा रासायनिक संगठन इसमें शामिल नहीं है, कार्बन, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन या सोडियम में से। तो दोस्तों इसके लिए हमें फॉर्मूला पता होना चाहिए इसका केमिकल, तो वो होता है सोडियम हाइड्रो कार्बोनेट। क्या होता है दोस्तों? Sodium hydrocarbonate N A H C O three, यही तो होता है दोस्तों। तो हम इसमें देख सकते हैं ये जो एन ए है ये तो हमारा सोडियम हो गया, ये क्या हो गया दोस्तों? सोडियम हो गया। और हमसे पूछा जो नहीं है तो सोडियम तो ऑप्शन हो नहीं सकता क्योंकि ये तो है, और ये हाइड्रोजन हो गया दोस्तों, तो ये भी हमारा है, और सोडियम भी है, हाइड्रोजन भी है। इसके अलावा दोस्तों कार्बोनेट यानी कार्बन भी है, लेकिन नाइट्रोजन नहीं है, तो नाइट्रोजन ही हमारा क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन जो दोस्तों है वो ये रहा आपके सामने दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने दोस्तों। फरीद खान को किस वर्ष शेर शाह की उपाधि से सम्मानित किया गया था? तो जो फरीद खान थे उनको किस वर्ष शेर शाह की उपाधि से सम्मानित किया गया था, ये हमसे पूछा गया है। सो दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो फरीद खान जो हैं, ये जो फरीद खान जो हुआ करते थे, इन्होंने क्या किया था? चौसा का युद्ध लड़ा था। कौन सा? एक चौसा का युद्ध लड़ा था। किसके साथ लड़ा था भी दोस्तों? ये चौसा का युद्ध 26 जून कब हुआ था भी दोस्तों? 26 जून पंद्रह सौ उनतालीस को हुआ था। कब हुआ था? 26 जून पंद्रह सौ उनतालीस को हुआ था। किसके साथ? हुमायूं के साथ हुआ था दोस्तों। किसके साथ? हुमायूं के साथ ये हमारा हुआ था युद्ध। तो इसमें क्या हुआ था, ये फरीद खान जो थे इन्होंने हुमायूं को हरा दिया, और जब हुमायूं को हरा दिया तो ये फरीद खान विजय प्राप्त हो गए। जब विजय प्राप्त हो गए तो इस खुशी में इन्होंने शेर शाह की उपाधि को धारण कर लिया और इसे इससे इन्हें सम्मानित किया गया था। तो कब किया गया था? 26 जून पंद्रह सौ उनतालीस के युद्ध से, अर्थात पंद्रह सौ उनतालीस में इन्हें शेर शाह की उपाधि से सम्मानित किया गया था। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का दोस्तों। और इससे रिलेटेड जो एक्सप्लेनेशन है वो दोस्तों ये रहा आपके सामने। सो दोस्तों एक बार मैं आपसे ये बात फिर से कहना चाहूँगा कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, क्लास अच्छी लगी है, तो आपको क्या करना है, क्लास को करना है लाइक, और अगर आपको अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना चाहिए, क्योंकि आपको पता है भाई दोस्तों के साथ शेयर करने से हमारी नॉलेज क्या बढ़ती है, हमारी नॉलेज बढ़ती है। और दोस्तों इसके साथ ही अगर आप चैनल पे नए हैं तो आपको क्या करना है भाई, चैनल क्या कर लेना है भाई, सब्सक्राइब कर लेना है। सबसे पहले आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है अगर आप चैनल पे नए हैं तो, क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो हमारी सारी वीडियो आपके पास तुरंत पहुंच जाएंगी और आप उसको देख के अपनी तैयारी को और बेहतर कर पाएंगे दोस्तों। सो दोस्तों thank you.